हेलो साथियों, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस मैराथन क्लास को। और आज की इस क्लास में काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आप सभी के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे, सो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक अवश्य देखें। तो जो भी साथी क्लास में आ चुके हैं आप सभी को गुड इवनिंग। दीपक मौर्य जी, रिंकू देवी, राहुल वर्मा, अर्जुन, रेहान, अर्पण, अप, अपर्णा सिंह, चलिए आकाश, आकांक्षा, कृष्ण कुमार, सभी को गुड इवनिंग। आप सभी बच्चे एक बार सेशन को शेयर करेंगे ताकि और भी साथी जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम है उन तक भी ये क्लास पहुंच पाए। तो सभी सेशन को एक बार शेयर कर देंगे। और आज इस मैराथन में हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्नों को शामिल किया है। ये सभी प्रश्न आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं, तो आप सभी इस क्लास को लास्ट तक देखेंगे और आप सबको अपने आंसर्स भी करने हैं। जो भी करेक्ट आंसर आपको लगता है वो आपको कमेंट बॉक्स में भेजना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर आ चुका है। यहाँ पर आपसे पूछा गया है, निम्न में से कौन सा कार्य इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से नहीं किया जा सकता है? Which of the following can not be done through internet banking. तो इसमें चार ऑप्शन हैं। अब कौन सा कार्य ऐसा है जो नेट बैंकिंग के द्वारा हम नहीं कर सकते हैं, उसका जवाब आपको देना है। कौन सा कार्य नेट बैंकिंग के थ्रू नहीं किया जा सकता है वो आपको बताना है। सुबोध ने कहा सर ऑप्शन बी, सूरज आर्य ने कहा सर ऑप्शन बी, कुछ कह रहे सर ऑप्शन पहला, है ना, रेहान खान ने कहा सर पहला, आयुष ने कहा सर पहला। तो देखो यहाँ पर अगर आप लोगों ने बी सेलेक्ट किया है तो बिल्कुल सही सोचा है, पहला नहीं आपका बी होगा। हम कैश विड्रॉ नहीं कर सकते हैं भाई। अगर हम इंटरनेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो लोन के लिए भी अप्लाई हो सकता है, अकाउंट स्टेटमेंट भी हम देख सकते हैं, रिसेंट ट्रांजैक्शन भी देख सकते हैं, तो ये सारे काम हो सकते हैं, बट आप कैश को विड्रॉ नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट होगा। हाँ, आप ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो बट उन्हें कैश में विड्रॉ नहीं कर सकते हो नेट बैंकिंग के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, यूएसएसडी सेवा का लाभ लेने के लिए आपको कौन सा कोड डायल करना पड़ता है? तो पहला प्रश्न ही बहुत सारे बच्चों ने गलत कर दिया है, इसको करेक्ट करना है, सही करना है, ठीक है। गुड इवनिंग सभी को, good evening Dinesh Kumar ji, good evening. जो बच्चे प्रेजेंट हुए हैं क्लास में अभी भी जुड़े हैं, आप सब फटाफट से सबसे पहले तो क्लास को एक बार शेयर करो बाकी बच्चों के पास में भी, ताकि और भी बच्चे इस मैराथन का हिस्सा बन पाएँ, इस क्लास का हिस्सा बन पाएँ। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड का भी आंसर आ चुका है, बहुत सारे बच्चों ने आंसर यहाँ पे दिया है और इसमें सही जवाब आपका पहला हो जाएगा, स्टार डबल नाइन हैश होता है। ये आपका एक यूएसएसडी कोड है। और हिंदी के लिए अगर आपसे पूछें तो स्टार डबल नाइन स्टार डबल टू और हैश, ठीक है ना। ये कोड आपको याद रखना हिंदी के लिए होता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन थर्ड, AEPS का फुल फॉर्म क्या होता है? आपको क्या बताना है? AEPS का फुल फॉर्म बताना है। तो AEPS का मतलब क्या है, फुल फॉर्म क्या है? ये सभी बहुत ही पॉपुलर सवाल हैं आपके एग्जाम के लिए, अक्सर एग्जाम में पूछते हैं। हाँ, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डेटा होता है USSD का फुल फॉर्म, बिल्कुल सही बताए हैं, बहुत शानदार। ठीक है, लाइक कर दिया है, बहुत बहुत धन्यवाद लाइक करने के लिए। लाइक शेयर सभी को करना है, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा जो बच्चे जुड़े हुए हैं सबको लाइक शेयर करना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड में भी सभी का लगभग आंसर आ चुका है और इसमें AEPS का मतलब होता है आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। तो यहाँ पे आधार इनेबल्ड पेमेंट सिस्टम यानी ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। छोटे छोटे ग्राहक सेवा केंद्र हैं जहाँ पर आप अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, तो उनके अंदर जो टेक्नोलॉजी है मेन, वहाँ पे जो सिस्टम होता है वो कौन सा होता है, AEPS का होता है। इसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन करवा सकते हैं, आप बैलेंस की इंक्वायरी कर सकते हैं, आप कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, ऐसे तमाम कार्य आप कर सकते हैं। अब कई बार ये पूछता है कि AEPS का इस्तेमाल करने के लिए यूजर को क्या करना पड़ता है, तो आप अपना आधार नंबर, ठीक है ना, आपका आधार नंबर आपके पास होना चाहिए और उसके बाद में आपको अपना फिंगरप्रिंट यूज करना होता है। आधार नंबर और फिंगरप्रिंट, बस दो काम आपको करने होते हैं। इससे हम बैलेंस भी जमा कर सकते हैं, इंक्वायरी भी कर सकते हैं, कैश विड्रॉ भी कर सकते हैं। अगला सवाल है आधार सीडिंग। आधार सीडिंग से आप क्या समझते हैं? आधार सीडिंग भी पूछता है एग्जाम में बहुत सारा, तो आधार सीडिंग आप सब जानते भी होंगे बहुत सारे बच्चे। जरा बताओ मुझे क्वेश्चन फोर का आंसर क्या होगा। हेलो सर, मेरा पेपर फाइव अक्टूबर को है, कैसे पास करना है? बेटा पढ़ना पड़ेगा, पढ़िएगा डेली आप, ठीक है। सर क्वेश्चन में मिस प्रिंट है, देख लेंगे होगा कहीं पे। अब जरा देखो यहाँ पे इस प्रश्न का आंसर क्या होगा। अगर हम बात करें आपसे कि भाई आधार सीडिंग का मतलब क्या होता है, तो ऑप्शन पहला हो जाएगा attach Aadhaar with bank account. आप अपने बैंक अकाउंट के साथ में आधार को जब जोड़ देते हैं, लिंक कर देते हैं, उसी को बस सीडिंग कहा जाता है। तो बैंक अकाउंट से आधार को जोड़ देना, लिंक कर देना ही आधार सीडिंग कहलाता है, ठीक है ना। चलिए अगला सवाल, स्लाइड को व्यवस्थित या सॉर्ट करना है। स्लाइड को व्यवस्थित या सॉर्ट करना है, इसके लिए आप किसका उपयोग करोगे? अच्छा सोच समझ कर बताना, इस प्रश्न में ना आप कंफ्यूज भी हो सकते हैं इस प्रश्न में, ठीक है। तो आप सोच समझकर इस प्रश्न का आंसर करना। वैसे तो बहुत इजी प्रश्न है, बट आप इसमें धोखा खा सकते हैं, आप इसमें धोखा खा सकते हैं, तो ऐसा मत करना। अंकुर प्रताप जी गुड इवनिंग। चलेगा, तो यहाँ पर क्वेश्चन फाइव का भी आंसर आना स्टार्ट हो गया है, बहुत शानदार। और क्वेश्चन फाइव में कुछ कह रहे सर ऑप्शन बी होगा, ठीक है ना, कुछ कह रहे सर ऑप्शन यहाँ पर सी होगा, तो कुछ ए भी बता रहे हैं, बट अधिकांश बच्चों ने यहाँ पर क्या बताया है, बी सेलेक्ट किया है। और क्योंकि हर बार आपने बी पढ़ा है इसलिए बी आपने सेलेक्ट किया है, कोई बात नहीं है। स्लाइड सॉर्टर एक होता है स्लाइड सॉर्टर बच्चे, बट यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर सी ऑप्शन करना पड़ेगा। ये एक नंबर आपका अगर गलत किया है तो चला गया। अब आप पूछो सर सी आपने कैसे सही कर दिया, तो देखो स्लाइड पेन आपने ध्यान दिया होगा, स्लाइड पेन एक होता है, एक होता है स्लाइड पेन। क्या होता है ये स्लाइड पेन, अभी मैं दिखाऊंगा आपको। और एक होता है स्लाइड सॉर्टर व्यू। दोनों से हम स्लाइड को व्यवस्थित कर सकते हैं, मीन अरेंज कर सकते हैं। तो अगर हम आपको लेकर चलें लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में, ठीक है, एक बार हम इम्प्रेस में आपको लेकर चलते हैं, यहाँ पर समझाने का प्रयास करते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस होता है। आप जब लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में आते हैं तो यहाँ पर देखिए, मैं आपके सामने ये स्क्रीन आपको दिख रही होगी। तो आप जैसे ही लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में आएंगे, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, हाँ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये देखो ये स्लाइड पेन है, इसको कहते हैं स्लाइड पेन। ये वाला स्लाइड पेन आपको यहाँ नज़र आ रहा है और ये बीच में आपको आपके स्लाइड दिख रही है। अब अगर एक से ज़्यादा स्लाइड आपके पास हैं तो यहाँ से हम कलर ले लेते हैं कोई स्लाइड में, तो ये मैंने कलर डाल दिया। अब एक और स्लाइड हम ऐड कर लेते हैं, कंट्रोल एम दबा के स्लाइड को ऐड कर लेंगे। इसमें भी हम कोई और कलर टाइप का डाल देते हैं, कोई पैटर्न हमने ऐड कर दिया, ये लो। अब एक और स्लाइड हम कंट्रोल एम से उठा लेते हैं और इसमें भी हमने कोई यहाँ से पैटर्न ऐड कर देते हैं, मीन कोई कलर यहाँ से डाल देते हैं। चलो हम इस प्रकार से कोई कलर डाल देते हैं, कलर ही सही है, ये डाल दिया हमने। तो तीन स्लाइड हैं, तो राइट साइड में ये जो देख रहे हैं तीन पेन है हमारे पास, इनको बोलते हैं स्लाइड पेन। अब हम अपनी स्लाइड को यहाँ से भी व्यवस्थित कर सकते हैं, मीन जैसे इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे नीचे आ जाएगी। ग्रीन वाला सबसे टॉप पे पहुंचा दिया तो टॉप पे पहुंच गई, इसको बीच में करना बीच में पहुंचा दिया, सबसे रेड वाली को सबसे टॉप पे कर दिया। तो हम माउस से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको व्यवस्थित कर सकते हैं। और ये काम हम स्लाइड सॉर्टर यानी व्यू मेनू पे जाएंगे, व्यू मेनू पे जाने के बाद स्लाइड सॉर्टर पे क्लिक करेंगे। अब ये स्लाइड सॉर्टर हमारा आ जाएगा, तो यहाँ से भी हम यही सारा काम कर सकते हैं। तो ये सारा काम हम यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यही आपसे पूछा था कि हम अपनी स्लाइड को कैसे व्यवस्थित कर सकते हैं, तो भाई यहाँ पर फिर slide pane and slide sorter view हो जाएगा। तो यही बस समझ आपको अपनी डेवलप करनी है, यही समझ आपको अपनी बढ़ानी है, ठीक है ना। हाँ, कई बार बहुत ईजी प्रश्न होगा, लेकिन थोड़ा सा भी अगर इधर से उधर किया जाएगा तो ऐसे में प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है, कुछ बच्चों को डाउट हो सकता है, तो ये थोड़ा सा आपको सही करना पड़ेगा। चलिए अगले सवाल पर चलते हैं और अगला सवाल आपसे क्या कहता है, यदि आप इम्प्रेस में प्रेजेंटेशन का विंडो क्लोज करना चाहते हैं, बंद करना चाहते हैं, तो कौन सा शॉर्टकट की प्रेस करेंगे? आप प्रेजेंटेशन का विंडो बंद करना चाहते हैं, मीन क्लोज करना चाहते हैं।
तो इसके लिए आपको कौन सा बटन प्रेस करना पड़ेगा, कौन सा शॉर्टकट की प्रेस करना पड़ेगा? क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही जवाब होगा ऑप्शन बी होगा, कंट्रोल डब्लू करना पड़ेगा। कंट्रोल डब्लू से हम इम्प्रेस प्रेजेंटेशन को बंद कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं, ठीक है ना। कंट्रोल डब्लू सबके समझ में आ गया। और अगर आपसे मेनू पूछे तो इसके लिए हम कहाँ जाएंगे? इसके लिए हमें विंडो मेनू में जाना पड़ेगा। विंडो मेनू में जाकर हम क्लोज कर सकते हैं, जो हमारा प्रेजेंटेशन ओपन है उसको क्लोज कर सकते हैं। विंडो मेनू के अंदर क्लोज का मिल जाएगा आपको कमांड और उसके लिए शॉर्टकट की कंट्रोल डब्लू इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन आपके स्क्रीन पर है, कंप्यूटर से डिलीट की गई फाइल कहां पर सेव होती है? आपने अगर कोई फाइल अपने कंप्यूटर से डिलीट कर दी है, उसको हटा दिया है, तो वो फाइल डिलीट होने के बाद में कहां पर स्टोर हो जाएगी, कहां पर स्टोर हो जाएगी? ठीक है भाई, आ, बहुत कम ऐसे बच्चे हैं जो लाइक किए हैं, है ना। दो सौ चौरानवे बच्चे लाइव क्लास में प्रेजेंट हैं और मात्र एक सौ तिरसठ, एक सौ चौंसठ लाइक हैं। तो आप सब दो सौ चौरानवे के दो सौ चौरानवे बच्चे जो क्लास में प्रेजेंट हैं, हाजिर हैं, सबको लाइक कर देना है, ठीक है, सबको लाइक कर देना है। तो एक साथ नंबर पहुंचाइए दो सौ चौरानवे का, जितने प्रेजेंट हैं उतने ही लाइक आपको पहुंचा देना है। तो एक साथ सभी को लाइक का बटन प्रेस करना है ताकि दो सौ निन्यानवे लाइक यहाँ पे हो पाए, ठीक है। मैराथन वाला कैसे मिलेगा अभी मैं बताऊंगा, क्लास के लास्ट में मैं बताऊंगा कि आपको ना पीडीएफ कैसे मिलेगा, वो सब समझाऊंगा। कंप्यूटर से डिलीट की गई फाइल कहां पर सेव होती है? तो रिसाइकल बिन में सेव होती है। ऑप्शन यहाँ पे क्या होगा, पहला हो जाएगा रिसाइकल बिन में सेव होती है, ठीक है। ये बात समझ में आ गई है। अब आप मुझे ये बताओ, अगर मान लिया कि आपसे ऐसा सवाल आ जाता है एग्जाम में कि आप रिसाइकल बिन में भेजे बिना ही फाइल को डिलीट कर दो, मतलब आपसे ये पूछा गया कि आप फाइल को परमानेंट डिलीट मार दो, परमानेंट हटा दो उसको हमेशा हमेशा के लिए, वो रिसाइकल बिन में ना जाए, तो क्या करना पड़ेगा, याद रखना है, तो शिफ्ट दबा लेना और फिर फाइल को डिलीट कर देना। तो शिफ्ट दबा के आप फाइल को डिलीट करेंगे तो वो फाइल आपकी परमानेंट डिलीट हो जाएगी। दोनों सवाल आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, ये याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर आपको करना है। पूछा गया है विंडोज डेस्कटॉप पर डैश द्वारा विभिन्न एप्लीकेशन और डॉक्यूमेंट दर्शाए जाते हैं। विंडोज डेस्कटॉप पर जो आपको आ, फाइल्स दिखती हैं, जो फोल्डर्स दिखते हैं, वो किसके थ्रू दिखाए जाते हैं, वो किसके थ्रू दिखाए जाते हैं, इसका सही आंसर आपको देना है। इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा बताइए, सही जवाब क्या हो जाएगा?
अगर हम देखो यहाँ पे बात करें इस प्रश्न की जो आपसे पूछा गया है, तो यहाँ जो आपके डेस्कटॉप होता है और डेस्कटॉप पर जो एप्लीकेशन होते हैं वो हमें आइकन के थ्रू दिखाए जाते हैं। यानी हमारे डेस्कटॉप पर बहुत सारे आइकन होते हैं जिनके थ्रू हमें हमारे फोल्डर्स, फाइल्स ये सब देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। यानी जो आइकन होता है वो किसी फाइल, किसी फोल्डर को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। और न्यू फोल्डर बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, शॉर्टकट की क्या है, न्यू फोल्डर बनाने की शॉर्टकट की है कंट्रोल के साथ में शिफ्ट और इसके बाद में एन प्रेस करना होगा। तो इससे हम क्या कर सकते हैं, इससे हम नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं। ये बात भी याद रखना है। अगला सवाल है, स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? जो स्क्रीन का बैकग्राउंड होता है पूरा, उसको हम किस नाम से जानते हैं? सर अक्टूबर में एग्जाम के लिए most important question, most important question करवाएं, काजल कुमारी कह रही हैं। देखो भाई काजल कुमारी, आपका अक्टूबर में हो, नवंबर में हो, इससे इम्पॉर्टेंट और कुछ हो नहीं सकता है। तो जो सेशन हम करा रहे हैं ये आप जान लीजिए कि अक्टूबर वालों के लिए भी है, नवंबर वालों के लिए है। अगर आप इस इंतज़ार में बैठेंगे कि हमारे लिए स्पेशल बैच आएगा तभी हम पढ़ेंगे, तो बहुत ज़्यादा वन वीक आप पढ़ पाओगे ऐसे में। और आप सब जानते हैं कि जो एग्ज़ाम आगे लगा होता है उसके नाम से ही बैच आता है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि ये आपके एग्ज़ाम के लिए अच्छा नहीं है। नहीं ना ना, गलत है ये। ये अक्टूबर के लिए भी है, नवंबर के लिए भी है और जो आगे एग्ज़ाम देने वाले हैं उनके लिए भी है, ठीक है। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा, क्लास आपको यही करना है और डेली करना है। ये आप मान लिया आपके क्लास चल रही है। दो दिन में कैसे पास होना है सर, इसके लिए बेटा हमारे पास कोई इलाज नहीं है, ठीक है। दो दिन में पास कराने का मंत्र हमें आता नहीं है। स्क्रीन के बैकग्राउंड को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी, डेस्कटॉप के नाम से जानते हैं। अगला सवाल है, वन एम बी में कितने केवी होता है? वन एम बी में कितने केवी होता है? समझाइए जरा फटाफट से। क्वेश्चन नंबर टेन क्या कहता है, वन एम बी में कितने केवी होता है? वन एम बी में कितने केवी होता है, यहाँ पर जल्दी से आप जवाब करो। श्वेता गौतम जी कह रही हैं सर मेरा तेईस को एग्जाम है, क्या इस मैराथन से हम क्लियर कर लेंगे? देखो इस मैराथन से तो ये कहना बहुत गलत होगा कि आप क्लियर कर लेंगे। यहाँ पे तो 50 क्वेश्चन हम आज डिस्कस करने वाले हैं और अगर हम 100 क्वेश्चन या 200 भी पढ़ा दें तो भी हम ये बिल्कुल नहीं कह सकते हैं कि तुम 200 प्रश्नों को पढ़ करके एग्जाम क्वालिफाई कर जाओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता है। हाँ, ये आपके एग्जाम में हेल्प अवश्य कर सकता है, है ना, मदद आपकी अवश्य कर सकता है। बहुत क्वेश्चंस वहाँ पर आप अवश्य करके आएंगे इस क्लास को देखने के बाद में, ठीक है। बट इस एग्जाम, इस क्लास को करके आप क्वालिफाई कर सकते हैं, ऐसा तो ये बहुत ही मतलब अनुचित होगा, ऐसा अगर बोल दें तो ये गलत होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है, पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है।
देखो वन एमबी में कितने केबी होता है, तो यहाँ पर 1024 केबी होता है, 1024 केबी होता है। ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा आपका। अच्छा, यहाँ पे ये सब कैपिटल में है यार, यहाँ देखो ये सब इस्तेमाल कर दिया है लोगों ने जिन्होंने टाइप किया है, गलत कर दिया है। तो आपको एक और बात समझा दूं, यहाँ पर जैसे केबी दिया गया है और यहाँ पे केवी दिया गया है, दोनों में डिफरेंस पता क्या होता है, ये किलो बाइट होता है, यहाँ बी कैपिटल होगा तो ये बाइट हो जाएगा और ये आपका बीट होता है, ठीक है ना, ये किलो बिट हो जाएगा और एक किलो बाइट हो जाएगा। तो कैपिटल बी बाइट है और स्मॉल बी बिट है, ये आपको अंदर समझना है। अगला सवाल है, स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहा जाता है? स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? Root directory, interface, device driver या माई कंप्यूटर। 11 में जरा सोच समझकर आंसर बताओ, सब बता सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, सब बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सोच समझकर आप आंसर करो, इसमें क्या होगा करेक्ट आंसर। ई बुक मिलेगा? हाँ बिल्कुल मिलेगा, ई बुक फ्री में मिलेगा, आप चिंता ना करें। अभी क्लास के अंत में हम आपको समझाएंगे कि फ्री ई बुक आपको कहाँ पर मिलेगा। जैसा मैंने कहा था ना कि हम आज आप सबको बताएंगे कि आप फ्री ई बुक कहाँ से पढ़ सकते हैं, और जब तक एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक वो ई बुक आपके पास रहेगा, उसकी व्यवस्था हमने कर दी है। अभी क्लास के अंत में हम आपको बताएंगे कि फ्री ई बुक आप सबको कैसे मिलने वाली है, ठीक। बस आप अभी प्रेजेंट टाइम में क्या करते रहें, क्लास को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करते रहें जिन्होंने नहीं किया है। बाकी बात अभी क्लास के बाद में करते हैं। तो यहाँ पे रूट डायरेक्टरी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 12 आप आपके सामने है। रन डायलॉग बॉक्स ओपन करने की शॉर्टकट की। आप अगर मान लिया लिब्रे ऑफिस राइटर ओपन करना चाहते हैं, कैल्क है, एम एस वर्ड है, एक्सेल, पावर पॉइंट है, तो इसके लिए हम एक रन बॉक्स ओपन करते हैं अपने कंप्यूटर में। वो रन बॉक्स लाना है तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, 12 का आंसर आपको देना है, ठीक है। 12 का सी बता रहे हैं बहुत सारे, अभिषेक ने कहा सर सी होगा, कुछ करे सर बी होगा, कुछ करे सर सी होगा। सर मेरा 23 सितंबर को एग्जाम है ट्रिपल सी का, क्या करूं? अब क्या करना है, अभी क्लास करना है। अभी जो प्रेजेंट टाइम में आपको करना है वो क्लास करना है। विंडो की के साथ में आर प्रेस करना होगा। यहाँ पे विंडो की के साथ आर जैसे प्रेस करेंगे तो रन बॉक्स आ जाएगा और वहाँ पर हमें अगर राइटर खोलना है तो क्या लिखा जाता है, यस राइटर लिखा जाता है। यस राइटर टाइप करके एंटर मारेंगे तो राइटर ओपन हो जाएगा। अगर एम एस वर्ड ओपन करना है तो क्या लिखते हैं आप लोग, विन वर्ड लिखा जाता है। अगर हमें कैल्क लिखना है, कैल्क ओपन करना है तो यस कैल्क लिखा जाता है। तो ये आपको याद रखना है। अगला सवाल, विंडोज के किस वर्जन में स्टार्ट बटन नहीं होता है? बहुत ही पॉपुलर सवाल है आपके एग्जाम का, बहुत ही फेमस सवाल है आपके एग्जाम का। सर 1 मंथ से क्लास ले रही हूँ, आवर प्रीवियस क्लास भी लिए हैं, ले चुकी हूँ, क्या मैं पास हो जाऊंगी? हाँ बिल्कुल आप पास हो जाएंगे, अनुज कुमार जी कह रहे हैं आप बिल्कुल पास हो जाएंगे, चिंता बिल्कुल भी ना करें, प्रॉपर क्लास आपने अगर लिए हैं तो ठीक है। देखो जरा प्रश्न को समझो, पहले प्रश्न को समझ लेते हैं, बाद में फिर बात करेंगे। विंडोज 8 हमारा ऐसा है, विंडोज 8 इसमें स्टार्ट बटन नहीं होता है, लेकिन याद रखना है उसके जस्ट बाद बनाया गया विंडोज 8.1, तो विंडोज 8.1 में स्टार्ट बटन होता है।
किसी फाइल या फोल्डर के साइज का पता, साइज का पता करने के लिए किस ऑप्शन का प्रयोग करते हैं? भाई किसी फाइल या फोल्डर के साइज का पता करना है कि वो कितने साइज का है, कितना बड़ी फाइल है, वो सब जानना है, तो हम किस ऑप्शन का यूज करेंगे। ठीक है, देखो चार सौ में ना मात्र थोड़े ही बच्चे कम हैं, तो ज़रा आप लोग बढ़ा दीजिएगा, पंद्रह बच्चों की कमी है, और एक बार आप दबा के शेयर कर दो तो कम से कम 400 बच्चे लाइव क्लास में अटेंड हो जाएंगे। तो 400 तक आप पहुंचाइएगा क्लास को। एक बार सभी ग्रुप में आप शेयर करो अपने दोस्तों के साथ में, ताकि 400 प्लस बच्चे इस क्लास में लाइव होना चाहिए। ठीक है, तो फटाफट से आप लोग शेयर करें इस क्लास को, ताकि 400 प्लस बच्चे इस क्लास में प्रेजेंट हो पाएँ। सर मैराथन या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो लाओ प्लीज़। क्या बता रहे हैं आप लोग? सर मैराथन या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो लाओ। अरे भाई आलिया, आलिया है, कौन है? आलिया कुरैशी। क्यों ऐसे आप लोग सवाल करते हैं, क्यों डिस्टर्ब करते हैं? मैराथन दे रहे हैं फिर भी कह रहे सर मैराथन लाइए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहे हैं फिर भी कह रहे हैं सर इंपॉर्टेंट लाइए। क्या बात है यार। अब क्या लिख के दे दूं मैं, मतलब कैसे बताऊं कि इंपॉर्टेंट है या नहीं, कैसे बताऊं मैं आपको, बताओ कैसे बता सकता हूं? कितनी गलत बात आप लोग कह रहे हैं, है ना? मतलब पढ़ने में ध्यान ही नहीं है। इंपॉर्टेंट लाओ, भेज दिया, नहीं नहीं सर इंपॉर्टेंट लाओ, फिर से कुछ भेज दिया। ऐसे बच्चे हमारे पास व्हाट्सअप करते हैं, सर कोई पीडीएफ भेज दो, भेज दिया, फिर से इंपॉर्टेंट लाओ सर। अब इंपॉर्टेंट उस पर लिखा होगा ना कि इंपॉर्टेंट है ऐसा कुछ, तो भाई क्या बता सकते हैं इंपॉर्टेंट है। आपको अगर अपने हिसाब से लगता है तो अपने हिसाब से पढ़ लो, मेरे हिसाब से जो इंपॉर्टेंट है वो हम पढ़ा रहे हैं, क्योंकि हमें पिछले कई वर्षों का अनुभव है, है ना, इस फील्ड में कई वर्षों से हैं, तो मुझे पता है कि इंपॉर्टेंट क्या होता है। तो इंपॉर्टेंट पढ़ रहे हैं फिर इंपॉर्टेंट लाइए, मतलब हद हो गई यार। चलिए, तो यहाँ ऑप्शन सी हो जाएगा प्रॉपर्टी। हम किसी फाइल या फोल्डर के साइज का पता लगाना चाहते हैं तो उसकी प्रॉपर्टी को देखना पड़ेगा ना, तो प्रॉपर्टी को देख करके हम उस फोल्डर या फाइल की जो फाइल है उसका साइज वगैरह पता लगा सकते हैं कि वो फाइल कब बनाई गई है। अब इसी से संबंधित एक और इंपॉर्टेंट सवाल आपसे करते हैं, एक और इंपॉर्टेंट सवाल करते हैं जो एग्जाम में अक्सर आता है, वो सवाल कौन सा है? इसका तो प्रॉपर्टी सही जवाब हो गया। अब जैसे मान लिया कोई फोल्डर है हमारे डेस्कटॉप पे, एक फोल्डर है यहाँ पे, ठीक है ना, एक फाइल या फोल्डर है कोई। अब इसकी प्रॉपर्टी हमें देखना है, तो इसको हमने सेलेक्ट कर लिया। अब शॉर्टकट की मुझे बता दो कि भाई क्या शॉर्टकट की हम यूज करेंगे ताकि इसकी प्रॉपर्टी हमारे सामने आ जाए। तो प्रॉपर्टी की शॉर्टकट की क्या होती है? प्रॉपर्टी के लिए शॉर्टकट की होती है, आपको दबाना होगा ऑल्टर कुंजी, साथ में आपको एंटर बटन दबाना होगा। ये आपकी शॉर्टकट की नोट कर लेना। आप ऑल्टर कुंजी के साथ में एंटर बटन को प्रेस कर देंगे तो क्या होगा, आपका प्रॉपर्टी ओपन हो जाएगा। बहुत शानदार। देखिए बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो वास्तविकता में पढ़ना चाहते हैं, है ना, और जो पढ़ना चाहते हैं वो बहुत ईमानदारी के साथ फटाफट से आंसर अपना भेज रहे हैं। बहुत अच्छा लगता है कि जिनका मन लग रहा है पढ़ाई में और बराबर आंसर, जैसे क्वेश्चन आया उन्होंने आंसर भेज दिया, हम समझ रहे हैं कि वही बच्चा पढ़ना चाहता है, है ना, बिल्कुल।
अब जरा देखिए इस प्रश्न में क्वेश्चन नंबर 15 में आपसे क्या पूछा गया है, किसी फाइल को रिसाइकल बिन में भेजे बिना डिलीट करने की शॉर्टकट की क्या होती है। क्वेश्चन 15 आपके सामने है। किसी फाइल को रिसाइकल बिन में भेजे बिना डिलीट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, शिफ्ट के साथ में डिलीट करना पड़ेगा। ऑप्शन पहला हो जाएगा। भाई अगर हम चाहते हैं कि वो फाइल हमारी परमानेंट डिलीट हो जाए तो शिफ्ट दबा लेना, साथ में डिलीट कर देना, बस हो गया। तो वो फाइल आपकी सीधे डिलीट हो जाएगी, वो रिसाइकल बिन में नहीं जाएगी। अगला सवाल है, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम किस कंपनी ने बनाया, यानी विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम को किसके द्वारा डेवलप किया गया, विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम किसके द्वारा डेवलप किया गया। क्या होगा इसमें सही आंसर, सही जवाब क्या होगा, सही जवाब आपको बताना है इस प्रश्न में क्या हो जाएगा। चलिए, तो इस प्रश्न का, का जो सही जवाब है, जरा ध्यान दो, इसका जो सही जवाब है वो है आपका option number B. Microsoft operating system किसका है, माइक्रोसॉफ्ट का है। मीन विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम किसका है, माइक्रोसॉफ्ट का, यह ध्यान रखना है। अगला आ, सवाल है, स्टार्ट बटन किस बार पर होता है। देखिए स्टार्ट बटन इसको बोलेंगे या स्टार्ट मेनू इसको बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ पे होता है स्टार्ट बटन, जहाँ से हम स्टार्ट मेनू ओपन करते हैं, बेसिकली स्टार्ट बटन ही इसको बोलते हैं। तो ये किस मेनू पर, किस बार पर होता है, यहाँ पे बार आपसे पूछी गई है, तो किस बार पर होता है। तो इस प्रश्न में आपका जो सही जवाब होगा वो आपका टास्क बार होगा, ऑप्शन बी यहाँ पे हो जाएगा, टास्क बार होगा, ऑप्शन बी राइट है। अगला सवाल, बाय डिफॉल्ट कोई फाइल निम्न में से किस लोकेशन में जाकर सेव होती है। जब कोई फाइल आप सेव करते हैं तो बाय डिफॉल्ट वो फाइल किस लोकेशन में जाकर सेव हो जाती है। आप जैसे ही किसी फाइल को सेव करते हैं तो वो किस लोकेशन में फाइल सेव हो जाती है। सर लास्ट लेक्चर में आपने क्वेश्चन 11 का snooping snooping and sharing concept of cloud का आंसर वर्चुअलाइजेशन होगा, आपने ये अवस्ट्रक्शन होगा, थोड़ा कंफ्यूजन है। तो बेटा कंफ्यूजन के लिए आप मुझे व्हाट्सअप कर देना, हम देख लेंगे क्या बताया था हमने, है ना। तो आप मुझे बता दीजिएगा, डियर डियर डायरी, हाँ मुझे व्हाट्सअप करना, हम उसको देख लेते हैं क्या उसमें होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई डाउट लगता है तो मुझे व्हाट्सअप करिएगा, हम देख लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा सही जवाब आपका क्या हो जाएगा, बाय डिफॉल्ट निम्न लोकेशन में जाकर सेव होती है, यानी फाइल हमारी कहाँ सेव होती है, तो डॉक्यूमेंट में सेव होती है। जब भी हम कोई डॉक्यूमेंट बनाते हैं, कुछ लिखते हैं, कुछ टाइप करते हैं और उसको सेव करते हैं तो बाय डिफॉल्ट ये डॉक्यूमेंट में सेव हो जाता है। एटीएम कम डेबिट कार्ड पर मुद्रित संख्या में कितने अंक होते हैं? एटीएम कम डेबिट कार्ड पर मुद्रित संख्या में कितने अंक होते हैं? इसका सही जवाब क्या होगा?
तो अगर हम एटीएम कार्ड या डेबिट कार्ड की बात करें उस पर टोटल अंकों की संख्या 16 होती है, है ना। एटीएम कार्ड पर अंक कितने होती हैं? एटीएम नंबर मेन 16 अंकों का होता है। बाकी आपको पता होगा पिन कितने डिजिट का होता है, तो पिन चार का होता है। सीवीवी कितने का होता है? तीन का होता है। ये आप सब जानते ही होंगे। अगला सवाल है पीएमएसबीवाई प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत दुर्घटना मृत्यु पर क्षतिपूर्ति कितनी दी जाती है? प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत दुर्घटना मृत्यु पर कितनी क्षतिपूर्ति आपको दी जाती है, इसका जवाब करिएगा। ठीक है, इसका आंसर आप लोग करिएगा। तो इस प्रश्न में सही जवाब क्या हो जाएगा, जल्दी से आप सभी बच्चे कमेंट बॉक्स में आंसर लिखेंगे। ठीक है, हम्म, चलिए यहां पर देखिए अधिकांश बच्चों ने सही जवाब दिया है, ऑप्शन बी आपका राइट है, दो लाख रुपए। ठीक है ना, ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, दो लाख रुपए। भारतीय रुपए का चिन्ह जिसे मान्यता मिली, यानी भारतीय रुपए का चिन्ह जो आप देख रहे हैं, इस चिन्ह को कब मान्यता मिली, ये सवाल भी पूछता है एग्जाम में। तो इस चिन्ह को मान्यता कब मिली, ये आपसे पूछा है। सर कितने बजे से लाइव स्टार्ट होता है? काजल कुमारी कह रही हैं बेटा लाइव स्टार्ट होता है शाम को आठ बजकर तीस मिनट पर। आठ तीस पर आप लोग लाइव क्लास में जुड़ा करो डेली। और सुबह कितने बजे जुड़ा करो? सुबह सात बजे। कल सुबह बहुत ही धमाकेदार क्लास आने वाली है सात बजे, सब तैयार रहेंगे। ये 2010 में इसकी शुरुआत हुई, 2010 में। अटल पेंशन योजना किस वर्ष तक के भारतीय नागरिकों के लिए है? अटल पेंशन योजना किस वर्ष तक के भारतीय नागरिकों के लिए है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे ट्वेंटी टू में आपका सही जवाब क्या होगा? अगर हम अटल पेंशन योजना की बात करें तो इसमें आप की उम्र कितनी होनी चाहिए इस योजना का लाभ लेने के लिए? 18 से 40, 18 से 40 के बीच में आपकी उम्र होनी चाहिए अटल पेंशन योजना का लाभ उठाने के लिए। ठीक है, 18 से कम नहीं और 40 से ज़्यादा नहीं। ग्राहक द्वारा किसी ऑर्डर को कैंसिल करने में कंपनियां किस वॉलेट का इस्तेमाल करती हैं? Open wallet, semi open wallet, closed wallet या इसमें से कोई नहीं। तो 23 का आंसर आपको देना है, इसमें क्या होगा करेक्ट आंसर? देखिए 23 की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्लोज्ड वॉलेट आपका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन सी। क्लोज्ड वॉलेट क्या होता है? क्लोज्ड वॉलेट का मतलब होता है इस वॉलेट में जो पैसा होगा वो केवल आप उसी कंपनी यानी उसी वेबसाइट के थ्रू आप परचेज कर सकते हैं, इस वॉलेट के थ्रू आप पेमेंट और किसी को नहीं कर सकते हैं। तो क्लोज्ड वॉलेट में आप अपना जो भी वहाँ पर अमाउंट होता है उससे केवल खरीदारी ही कर सकते हैं, उस वॉलेट में जो भी पेमेंट आपका होता है। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का शुभारंभ हुआ था कब? प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का शुभारंभ कब हुआ यानी शुरुआत कब हुई, या ऐसे कहें कि प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना कब शुरू की गई, तो क्या होगा? कब शुरू की गई, तो इसका जवाब क्या होगा?
आज हम भी लाइव हैं, चलिए बहुत अच्छी बात है, आप भी लाइव आ गए हैं। ये 2015 में स्टार्ट हुई थी, ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा 2015। अगला सवाल 25 कहता है आईओटी यानी इंटरनेट ऑफ थिंग का आविष्कार किसने किया? आईओटी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? जरा बताओ, आईओटी का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? देखिए जो नए बच्चे हैं, नए साथी हैं जो अभी भी क्लास से जुड़े हैं, आप लोग भी क्लास को शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ। जितने भी ग्रुप्स आपने बनाए हैं वहाँ ग्रुप में आप शेयर करें, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो डायरेक्ट अपना फॉर्म भर के ट्रिपल सी का एग्जाम देने जाते हैं, तो उन बच्चों तक भी आप सबको क्लास पहुंचानी है ताकि वो भी इस क्लास को देख पाएँ और पढ़ पाएँ, ठीक है ना। तो सभी को शेयर करना है और लाइक सबको ही कर देना है, जितने बच्चे प्रेजेंट हैं क्लास में सभी बच्चे लाइक करेंगे सेशन को। और जो नए साथी आ रहे हैं आप सबको सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लेना है ताकि जब भी हमारा कोई नया क्लास हो उसका नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचता रहे। ठीक, जैसे कल सुबह आपका क्लास होगा सात बजे, तो सभी सात बजे क्लास में जुड़ेंगे और नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लिया होगा तो। तो अगर हम आईओटी की बात करें, ये किसने डेवलप किया, इसमें सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी केविन एस्टन के द्वारा आईओटी का आविष्कार हुआ। या ऐसे ऐसे कई बार एग्जाम में आता है कि आईओटी शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया, एक ऐसा शब्द आता है हिंदी में आता है आईओटी शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया, तो किसके द्वारा गढ़ा गया या आईओटी शब्द किसने सबसे पहली बार बोला, तो ये हो जाएगा केविन एस्टन। और आईओटी का मतलब होता है इंटरनेट ऑफ थिंग। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 26 कहता है वेब पेज को रिलोड करने के लिए कौन सा बटन प्रेस करना पड़ता है। कहने का मतलब है वेब पेज को रिफ्रेश करना है, और हम वेब पेज को रिफ्रेश कैसे कर सकते हैं, इसकी शॉर्टकट की क्या होगी, रिफ्रेश करने की शॉर्टकट की क्या होगी, जरा समझाइए इसमें क्या होगा करेक्ट आंसर। आर्यन मिश्रा जी आपका नाम बोल दिया है, वही आप आंसर करते रहें, आपका नाम बोल दिया है। अगर हम बात करें वेब पेज को रिफ्रेश करने के लिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी है रिफ्रेश साफ साफ लिखा गया है, और रिफ्रेश करने के लिए शॉर्टकट की भी यूज कर सकते हैं, तो एफ फाइव हमारा शॉर्टकट की होता है। यानी हम अगर वेब पेज को रिफ्रेश करना चाहते हैं तो इसके लिए क्या कर सकते हैं, एफ फाइव प्रेस कर सकते हैं। एफ फाइव के अलावा भी शॉर्टकट की होती है, हाँ एक और शॉर्टकट की है रिफ्रेश करने के लिए, वो शॉर्टकट की भी नोट कर लो। अगर हमें वेब पेज को क्या करना है, रिफ्रेश करना है, तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, कंट्रोल के साथ में आर भी दबा सकते हैं, ठीक है। तो कंट्रोल are से क्या होगा, हमारा वेब पेज रिफ्रेश हो जाएगा। एफ फाइव भी दबा सकते हैं, कंट्रोल are भी दबा सकते हैं, ठीक। तो ये दोनों बातें याद रखनी है। अगला सवाल है, खरीदारों के लिए अपने कंप्यूटर खरीदारों के लिए अपने कंप्यूटर का प्रयोग करते हुए डैश के माध्यम से खरीदारी करना संभव हो गया है। किसके माध्यम से आप खरीदारी कर सकते हैं? आप अपने कंप्यूटर से, अपने मोबाइल से, है ना, ऑनलाइन कुछ चीज़ें खरीदना चाह रहे हैं, तो ये संभव किसकी वजह से हुआ है?
ई वर्ल्ड की वजह से हुआ है, ई कॉमर्स की वजह से हुआ है, ई बिजनेस की वजह से हुआ है, ई स्पेंड की वजह से हुआ है। 27 का जवाब करिए, किसकी वजह से ये संभव हुआ है? तो यहाँ पर ई कॉमर्स हो जाएगा। ई कॉमर्स की वजह से ये पॉसिबल हुआ है कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से, अपने कंप्यूटर से कुछ भी परचेज कर सकते हैं। यहाँ ई का मतलब क्या होता है? ई कॉमर्स में अगर ई का मतलब आपसे पूछा जाए तो क्या बताएंगे आप सभी, बताइए। ई कॉमर्स में ई का मतलब क्या होगा? ई कॉमर्स में ई का मतलब होगा इलेक्ट्रॉनिक से, ठीक है ना। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स यहाँ पे हो जाएगा। बिल्कुल जब भी ई आता है, जैसे ईमेल हो गया, ई कॉमर्स हो गया, इलेक्ट्रॉनिक यहाँ पे लग जाएगा। भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई? 28 का आंसर आपको देना है। 28 का आंसर आपको देना है। इसमें सही जवाब क्या हो जाएगा? 28 का सही जवाब क्या हो जाएगा? तो भारत में सर्वप्रथम किस राज्य ने इंटरनेट पर टेलीफोन डायरेक्टरी उपलब्ध कराई? इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन पहला सिक्किम। कौन सा सही जवाब होगा? ऑप्शन पहला होगा सिक्किम आपका राइट आंसर है। ठीक है, सिक्किम आपका करेक्ट आंसर है। 29 में आपसे पूछा गया है, जो व्यक्ति कंप्यूटर इनपुट के लिए अपने हाथों का प्रयोग नहीं कर पाते उनकी सहायता निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर कर सकता है? ऐसे व्यक्ति जो अपने हाथों का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं उनकी हेल्प कौन सा सॉफ्टवेयर कर सकता है? इसमें से क्या होगा आपका राइट आंसर बताइए। 29 में आपको आंसर देना है। तो 29 में सही जवाब क्या हो जाएगा? सर क्लियर नहीं दिख रहा है, ऐसा है क्या? क्लियर तो दिखना चाहिए। ठीक है, थोड़ा क्वालिटी आप बढ़ा लीजिएगा, 720p पर आप देखो तो क्लियर दिखेगा। यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा स्पीच रिकॉग्निशन, है ना, वो स्पीच रिकॉग्निशन यानी बोल सकते हैं, ठीक है ना। तो ऑप्शन पहला यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। एक प्रकार का कैमरा जो कंप्यूटर के साथ लगा होता है, जिसका प्रयोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो चैटिंग या लाइव वेब ब्रॉडकास्ट के लिए होता है, ऐसे कैमरे को हम किस नाम से जानेंगे? वो हमारा वेब कैमरा कहलाएगा, वो ब्राउजर कैमरा कहलाएगा, वो वेब पिक्स कहलाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें एक ही ऐसा है जो करेक्ट है, बाकी सभी रॉन्ग हैं। वो करेक्ट आपको बताना है, वो करेक्ट आपको बताना है, ठीक है। लवकुश पासवान करे सर मेरा भी नाम ले लो। चलो लवकुश पासवान जी मैंने आपका नाम बोल दिया है, don't worry, अब आप क्लास पे पूरा मन लगाइएगा। अब अगर हम यहाँ बात करें तो ये जो कैमरा होता है ये कैसा कैमरा होता है? वेब कैमरा होता है, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पर हमारा पहला हो जाएगा वेब कैमरा, आप इसको बोलेंगे।
चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न पर चलते हैं। 31 का जवाब करिएगा, पेटीएम कब लॉन्च किया गया? पेटीएम को कब लॉन्च किया गया, जरा समझाओ मुझे। पेटीएम को कब लॉन्च किया, इसका सही जवाब क्या होगा? देखो एग्जाम के लिए टाइम बिल्कुल नहीं है, अब समय बर्बाद तो करना ही नहीं है, आप लगातार अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है, क्योंकि आज 21 है, कल का दिन बीच में है 22 और आपका एग्जाम 23 में होगा ना, संभवतः सबका 23 में एग्जाम है, बहुत सारे बच्चों का 24 में हो सकता है, तो परसों आपका एग्जाम है। ऐसे में अब जो समय है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इस समय में जितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं आप 2-3 दिन लगातार प्रैक्टिस कर लीजिएगा और उसके बाद अपना एग्जाम दीजिएगा। ठीक, अब बाकी के काम थोड़े से कम कर दो और अपनी ट्रिपल सी की प्रैक्टिस थोड़ा ज़्यादा कर दो, बढ़ा दो। इस वजह से बहुत, क्योंकि जब हम एग्ज़ाम देने वाले होते हैं उस समय हमें पूरा फोकस करना है, 2 3 4 दिन जो हमें मिलते हैं उसमें अच्छे से आप रिवाइज कर लो, प्रैक्टिस कर लो, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और रिवीजन क्लास हम लोग सुबह कराते हैं, तो आप सबको सुबह वाली रिवीजन क्लास में प्रेजेंट होना है। रिवीजन क्लास सुबह कितने बजे? 7 बजे, तो सुबह 7 बजे सबको आना है। यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा अगस्त 2010 में। पेटीएम कब लॉन्च हुआ था? तो पेटीएम आपका अगस्त 2010 में लॉन्च हुआ था। ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी हो जाएगा। अगर हम बात करें पेटीएम के फाउंडर कौन हैं, तो आप क्या बताएंगे? पेटीएम के फाउंडर जरा बताओ मुझे क्या हो जाएगा। पेटीएम के फाउंडर की बात करें तो क्या हो जाएगा आपका सही जवाब? अगस्त 2010 यहाँ पे राइट आंसर है। पेटीएम के फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा। कौन है? विजय शेखर शर्मा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है नोएडा में, ठीक है ना, नोएडा में इसका हेडक्वार्टर है। और फाउंडर कौन है? विजय शेखर शर्मा है। पेटीएम की पेरेंट्स कंपनी का नाम बताओ, तो अगर इसकी पेरेंट्स कंपनी की बात की जाए तो कौन सी है? 197 कम्युनिकेशन। आपने नाम सुना होगा, 197 कम्युनिकेशन क्या है? पेटीएम की पेरेंट्स कंपनी है। और ये भी पूछ सकते हैं कि 197 कम्युनिकेशन के फाउंडर कौन है, तो इनके भी फाउंडर विजय शेखर शर्मा ही हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि 197 कम्युनिकेशन के फाउंडर विजय शेखर शर्मा हैं और पेटीएम के भी फाउंडर विजय शेखर शर्मा हैं। ठीक है, तो पेटीएम की जो पेरेंट्स कंपनी है वो है आपकी 197 कम्युनिकेशन। जैसे अगर हम बात करें फेसबुक, है ना, अगर बात करें फेसबुक की पेरेंट्स कंपनी कौन सी है, तो फेसबुक की पेरेंट्स कंपनी कौन सी है? मेटा है। मेटा फेसबुक की पेरेंट्स कंपनी है। इसी प्रकार से हमारा 197 कम्युनिकेशन भी पेटीएम का पेरेंट्स कंपनी है। 32 का आंसर आप लोग देंगे, इसमें क्या होगा करेक्ट आंसर? 32 का सही जवाब आपको देना है, बताइए।
अगर हम 32 की बात करें तो इस प्रश्न में गूगल क्रोम में वर्तमान पेज को बुकमार्क करने की बात की गई है। हम पेज को बुकमार्क कर सकते हैं किस शॉर्टकट की से? कंट्रोल के साथ में डी दबा के, कंट्रोल डी से पेज को बुकमार्क किया जा सकता है। ठीक है, हाँ जी। अगला सवाल 33 का जवाब करो। मेमोरी के आ, मेमोरी के मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में लोड किए गए पते को क्या कहा जाता है? मेमोरी के मेमोरी एड्रेस रजिस्टर में लोड किए गए पते को हम किस नाम से जानते हैं? Physical, logical, neither physical nor logical, या इसमें से कोई भी नहीं। तो बताइए जरा 33 में कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन पहला हो जाएगा, ठीक है, फिजिकल एड्रेस यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका बच जाएगा। अगला सवाल है what is C I S C. C I S C का अर्थ क्या होता है, इनके फुल फॉर्म बताना है आपको। तो यहाँ पर सी I S C का फुल फॉर्म जल्दी से बताएंगे आप लोग क्या हो जाएगा। यहाँ पे फुल फॉर्म क्या हो जाएगा आपको जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट है, कॉम्प्लेक्स इंस्ट्रक्शन सेट कंप्यूटिंग, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल उबंटू से, उबंटू को कब रिलीज किया गया था? उबंटू को कब रिलीज किया गया था, इसका सही जवाब आपको देना है। उबंटू है क्या, पहला पॉइंट, उबंटू है क्या? तो आपने कहा सर उबंटू एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, है ना, क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। फिर आप ये पूछ सकते हैं सर उबंटू किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो हमने कहा ओपन सोर्स है। कैसा है? ओपन सोर्स है, मतलब फ्री में ही मिल जाता है। और उबंटू आपका लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। कैसा है? लिनक्स बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम है। कब रिलीज हुआ? 2004 में हुआ, ठीक है। तो अगर आपने 2004 बताया तो बिल्कुल सही जवाब दिया है। ऑप्शन बी अगर आपने बताया तो बिल्कुल सही जवाब दिया है। 2004 में उबंटू आपका रिलीज किया गया है। अगला सवाल देखिएगा, कौन से आइकन ऑपरेटिंग सिस्टम के इंस्टॉल होने के बाद स्वयं ही बन जाते हैं? आप जब अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करते हैं तो कुछ आइकन्स ऑटो क्रिएट हो जाते हैं, वो कौन से आइकन होते हैं? सर मेरा ट्रिपल सी अगस्त क्लियर हो गया, आपसे पढ़े थे अमन तिवारी जी, आपका आपको बहुत बहुत हमारी तरफ से शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाई कि आपने ट्रिपल सी का एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है, इसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई। अब देखो इस प्रश्न में क्या कहता है कि भाई ऑपरेटिंग सिस्टम के इंस्टॉल होने के बाद कौन से आइकन जो है वो क्रिएट हो जाते हैं, सिस्टम आइकन। सिस्टम आइकन क्या होते हैं? जैसे हमने कहा कि दिस पीसी हो गया है ना, या कंप्यूटर का आइकन होता है, या आपका रिसाइकल बिन होता है, कंट्रोल पैनल होता है, ये आपके आइकन होते हैं जो सिस्टम आइकन होते हैं। क्या माउस के क्या माउस के पॉइंटर के आकार को भी बदला जा सकता है? आप माउस के पॉइंटर के आकार को चेंज कर सकते हैं, बताइए।
हाँ बिल्कुल, पी फोर पवन निषाद जी, आप अगर दो महीने से क्लास कर रहे हैं तो बिल्कुल आप पास हो जाएंगे, आप चिंता बिल्कुल भी ना करें। अच्छे से अभी रिवाइज करो, जो रिवीजन क्लास कराते हैं वो करो, साढ़े आठ वाली क्लास करो तो आराम से क्वालिफाई करोगे, आप चिंता मत करो। क्या माउस के पॉइंटर के आकार को बदला जा सकता है? जी बिल्कुल बदला जा सकता है, पॉइंटर के आकार को हम चेंज कर सकते हैं। फ्यूचर स्किल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? फ्यूचर स्किल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया, बताइए इसका सही जवाब क्या होगा? फ्यूचर स्किल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसमें सही जवाब आपका हो जाएगा option number B, option number sorry C, क्या होगा? सी होगा। नैसकॉम के द्वारा फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत की गई। फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत कब की गई, ठीक है ना, ये पूछा है आपसे कब की गई, इसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। फ्यूचर स्किल की शुरुआत कब की गई, तो यहाँ पे सही जवाब क्या हो जाएगा? Option number B, option number B यहाँ पर हो जाएगा 19 फरवरी 2018, यानी यहाँ पर 19 फरवरी 2018 आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल, आईओटी का तत्व नहीं है, मीन इसमें से कौन सा ऐसा है जो आईओटी का तत्व नहीं है? पीपल, प्रोसेस, सिक्योरिटी या फिर थिंग। आईओटी का मतलब होता है internet of thing, internet of thing IoT का मतलब होता है, तो कौन सा आईओटी का तत्व यानी एलिमेंट नहीं है? ठीक है, इसमें सही जवाब आपको करना है, इसमें करेक्ट आंसर आपका क्या हो जाएगा, कौन सा आईओटी का एलिमेंट यानी तत्व नहीं है। अब इसमें आपको आंसर देना है क्वेश्चन नंबर फोर्टी का सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आ रहे हैं, कुछ कह रहे सर थिंग होगा, कुछ कह रहे सर पहला होगा, कुछ कह रहे सर यहाँ पर ऑप्शन नंबर आपका बी होगा। कौन सा आईओटी का तत्व नहीं है? Which of the following is not an element of IoT? People, process, security और थिंग दिया गया है यहाँ पर। तो इसमें सही जवाब क्या होगा? इसमें सही जवाब आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला। ऑप्शन यहाँ पे पहला ही करना है आपको, पीपल आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्योंकि आईओटी का देखिए मतलब होता है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, एक ऐसा डिवाइस, एक ऐसा डिवाइस जो कि इंटरनेट से कनेक्ट होकर के काम करता है। मीन आप ये समझ सकते हैं आज की डेट में बहुत सारे आईओटी डिवाइसेज हैं, है ना। जैसे आपका एक बार एक क्वेश्चन आता है एग्जाम में, नॉर्मली एक क्वेश्चन पूछता है कि दुनिया का सबसे पहला आईओटी डिवाइस बताइए, सबसे पहला आईओटी डिवाइस बताइए। तो इसका मतलब होता है इंटरनेट, इसका मतलब होता है कोको कोला वेंडिंग मशीन। क्या होगा? कोको कोला वेंडिंग मशीन। ये क्या है? दुनिया का सबसे पहला आईओटी डिवाइस है। बट अगर ये ऑप्शन में नहीं होता है तो आप एटीएम मशीन कर सकते हैं, एटीएम मशीन फिर आपका सही जवाब हो जाएगा। तो एटीएम मशीन हो गया, कोकोला वेंडिंग मशीन हो गया, ये सब एक प्रकार के आईओटी डिवाइसेज हैं। ठीक है, तो ये प्रोसेस, सिक्योरिटी, थिंग सब है, बट पीपल यहाँ पे नहीं होगा, ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। 41 में बताना है निम्न में से कौन सा एक प्रोग्राम या हार्डवेयर डिवाइस है जो इंटरनेट कनेक्शन के माध्यम से आने वाली सूचनाओं को किसी नेटवर्क या कंप्यूटर सिस्टम में फिल्टर करने का काम करता है। ठीक है, उसको फिल्टर कर देने का काम करता है।
30 नवंबर को फॉर्म भरेंगे तो पेपर कब होगा? 30 नवंबर के बाद आता है फिर दिसंबर, तो पेपर आपका जनवरी 2024 में होगा। कब होगा? जनवरी 2024 में होगा, ठीक है। यहाँ पे फायरवॉल सही जवाब हो जाएगा। फायरवॉल निम्न में से कौन सा एक प्रोग्राम या हार्डवेयर डिवाइस है जो इंटरनेट कनेक्शन के माध्यम से आने वाली सूचनाओं को किसी नेटवर्क या कंप्यूटर सिस्टम में क्या करता है, फिल्टर करने का काम करता है। तो ये काम हमारा फायरवॉल करता है। तो फायरवॉल एक प्रकार का सुरक्षा की बाल है, सुरक्षा का घेरा है, जो इनकमिंग एंड जो आपके नेटवर्क में चीज़ें आ रही हैं, जो डेटा आ रहा है, उसको ये फिल्टर करने का काम करता है। उसको चेक करता है कि इसमें कोई भी ऐसा मालिशियस सॉफ्टवेयर तो नहीं है, कोई ऐसा वायरस तो नहीं है, उसको ये फिल्टर करने का काम करता है। तो यहाँ पे फायरवॉल हमारा आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का। 42 में पूछा गया है पॉकमॉन गेम किस प्रकार का गेम है? पॉकमॉन गेम किस प्रकार का गेम है, बताइए। इसमें इस प्रश्न का जो सही जवाब है ऑप्शन पहला है। अगर दिया है ए आर गेम तो सही कर सकते हैं, नहीं तो फिर वर्चुअल भी आप सही कर सकते हैं। वर्चुअल अगर दिया है तो इसको आप सही कर सकते हैं। हमारा जो पॉकमैन गेम है ना, ये एक प्रकार का ऑगमेंटेड रियलिटी गेम है, ये ऑगमेंटेड रियलिटी गेम है, याद रखना है। यदि एक सेल में ए वन से ए थ्री तक क्रमशः वन टू थ्री दिया गया है तो count A one colon A three का मान क्या होगा? तो यहाँ पे काउंट क्या करेगा, नंबर को काउंट करेगा। ए थ्री, ए वन से ए थ्री तक कितने नंबर लिखे गए हैं, वन टू थ्री, तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा, यानी तीन यहाँ पे आंसर आने वाला है। वेब पेज में इमेज को कैसे लिखते हैं? किसी वेब पेज में इमेज को कैसे लिखा जाता है? किसी वेब पेज में इमेज को कैसे लिखा जाता है, इसका सही जवाब करिएगा। अभी भी सभी बच्चों ने लाइक नहीं किया है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने क्लास को लाइक ही नहीं किया है, ठीक है ना। तो भाई ये गलत बात है, लाइक तो सबका बनता ही है, है ना, और अगर लाइक नहीं करेंगे तो अच्छी बात नहीं है, है ना, इसलिए सबको लाइक करना है, ठीक है। सभी बच्चे जो क्लास में जुड़े हैं सबको क्लास को लाइक करना है और शेयर भी करना है। तो अगर हम वेब पेज में आईएमजी को कैसे लिखते हैं ये देखें तो आईएमजी लिखा जाता है, यानी इमेज को केवल आईएमजी टैग में हम लिखते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन हमारा पहला हो जाएगा। जॉयस्टिक निम्न में से किसका एक उदाहरण है? जॉयस्टिक किसका एक एग्जाम्पल है? तो जॉयस्टिक की अगर हम बात करें तो एक प्रकार का इनपुट डिवाइस होता है। जॉयस्टिक हो गया, माउस हो गया, ये सब इनपुट डिवाइस में आते हैं। अगला सवाल, डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या होता है? बताइए। डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका सही जवाब करिएगा। सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा?
हाँ बिल्कुल आईएमजी लिखा जाता है, बहुत शानदार। देखो यहाँ पे इसका मतलब होता है world wide web, world wide web, और लास्ट वाले डब्ल्यू का मतलब होता है वॉर्म, तो वर्ल्ड वाइड वेब वॉर्म आपका हो जाएगा सही जवाब। क्यूआर कोड में कुल कितने कैरेक्टर हो सकते हैं? 47 में बताना है क्यूआर कोड में कुल कितने कैरेक्टर हो सकते हैं। सही जवाब दीजिएगा, क्यूआर कोड में कुल कितने कैरेक्टर हो सकते हैं। अगर हम क्यूआर कोड की बात करें तो सात हज़ार नवासी कैरेक्टर होते हैं, सात हज़ार नवासी कैरेक्टर हो सकते हैं क्यूआर कोड में। क्यूआर का मतलब क्या होता है? तो आपने कहा सर क्विक रिस्पॉन्स कोड होता है। क्या होगा? क्विक रिस्पॉन्स कोड होगा आपका क्यूआर का फुल फॉर्म। कब डेवलप हुआ था? उन्नीस सौ चौरानवे में, 1994 में इसको डेवलप किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? डेंसो बैब के द्वारा। डेंसो बैब नाम की एक कंपनी है, ये जापान की कंपनी है। तो एक जापानी कंपनी में ये क्यूआर कोड सबसे पहले डेवलप हुआ था। ये जापान की एक ऑटोमोटिव कंपनी है, मीन ये ऑटोमोटिव कंपनी है जहाँ पर कुछ पार्ट्स बनते थे, है ना, कुछ पार्ट्स बनते थे और उन पार्ट्स पर क्यूआर कोड लगाया जाता था पहले। तो उन्नीस सौ चौरानवे में डेंसो बैब नाम की कंपनी ने सबसे पहले अपने यहाँ क्यूआर कोड का निर्माण किया और अपने यहाँ जो पार्ट्स बन रहे थे उन पार्ट्स पर उन्होंने क्यूआर कोड को लगाया था। तो इसमें टोटल कैरेक्टर की संख्या सात हज़ार नवासी आ सकती है। और क्यूआर कोड कैसा होता है ये पूछते हैं तो टू डी होता है, ध्यान रखना थ्री डी मत कर देना, टू डायमेंशनल होता है आपका क्यूआर कोड। 48 कहता है आरबीआई की स्थापना कब की गई? आरबीआई की स्थापना कब की गई? अक्टूबर का एग्जाम अक्टूबर में होगा, वही आप फर्स्ट वीक में मान के चलो, लेकिन वही मान के चलो कि आप सात आठ नौ दस ग्यारह में कभी भी हो सकता है, है ना। डेट अभी कंफर्म है नहीं, फर्स्ट वीक होता है वैसे तो दस ग्यारह मान लीजिएगा, दस ग्यारह में तो हो ही जाएगा आपका, जिनका भी अक्टूबर में एग्जाम है। तो अक्टूबर वालों के पास भी ज़्यादा टाइम बचा नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि इस बार सितंबर के एग्जाम बहुत लेट हुए हैं। ऐसे में ज़रूरी नहीं कि आपके एग्जाम भी लेट हों, आपके हो सकता है पहले हो जाएं, तो समय बहुत ज़्यादा आपके पास बिल्कुल नहीं है, इसलिए मेहनत से लगना पड़ेगा आपको भी। 1935 यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी। 1935 आपने सही किया, हाँ बिल्कुल सही किया है, 1935 आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, वेब का फुल फॉर्म क्या होता है? W A P web, web का मतलब क्या होता है, वेब का फुल फॉर्म क्या होता है बताइए, इसका पूरा नाम क्या हो जाएगा? अगर हम वेब की फुल फॉर्म देखें तो इसका मतलब होता है वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, वायरलेस एप्लीकेशन प्रोटोकॉल। अगला सवाल है, डी रैम एक प्रकार का रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है। कैसा मेमोरी होता है? डी रैम एक प्रकार का रिफ्रेशिंग मेमोरी होता है। मीन डी रैम एक रिफ्रेशिंग मेमोरी है, डी रैम को हमें रिफ्रेश करना पड़ता है। क्या ये सही है? तो इसका आंसर होगा बिल्कुल सही है, ट्रू हो जाएगा। देखो हम अगर बात करें डी रैम की, अगर हम देखो सबसे पहले हम रैम को थोड़ा समझ लेते हैं। अगर हम बात करते हैं रैम, ठीक है, तो रैम आप सब जानते हैं कैसा होता है, एक रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है रैम।
रैम के अंदर दो टाइप होते हैं, एक आपका यस रैम होता है और एक आपका डी रैम होता है। ठीक है, दोनों ही रैम हैं। यस रैम का मतलब स्टैटिक रैम, डी रैम का मतलब डायनेमिक रैम। तो यस रैम जो होता है इसको रिफ्रेश नहीं करना पड़ता है, इसको रिफ्रेश करना नहीं पड़ता है, और डी रैम को रिफ्रेश करना पड़ता है। तो यह एक रिफ्रेशिंग मेमोरी है और यह एक नॉन रिफ्रेशिंग मेमोरी है। तो डी रैम कैसी है? रिफ्रेशिंग मेमोरी है। अब डी रैम के अंदर D D R two, D D R three, D D R four, D D R five, ये सब आपकी डी रैम होती हैं। ठीक है, तो ये आपकी एक रिफ्रेशिंग मेमोरी होती है, इसको रिफ्रेश करना पड़ता है। अगला सवाल है 51 कहता है चेक की वैधता अवधि कितनी होती है। मीन चेक की अगर हम वैलिडिटी की बात करें तो वैलिडिटी कितनी होती है चेक की? तीन माह, चार माह, वन मंथ या इसमें से कोई नहीं, अनलिमिटेड आप कह सकते हैं। तो चेक अगर जारी किया गया है, चेक जारी होने के बाद वो कब तक वैलिड रहता है? कब तक वैलिड रहता है? चेक जारी होने के बाद तीन माह तक वैलिड रहता है। तो three month from the date of issue, यानी जारी होने के तीन माह तक वो चेक हमारा वैलिड रहेगा। ओके, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट है। अगला सवाल है निम्न में से कौन सा एक इंपैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल है? इसमें क्या बताना है, इंपैक्ट प्रिंटर का एग्जाम्पल कौन सा है? इंपैक्ट प्रिंटर का उदाहरण इसमें कौन सा है? लेजर, इंकजेट, डॉट मैट्रिक्स या नन ऑफ द अबव। अगर हम इंपैक्ट की बात करें तो क्या हो जाएगा? एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक होता है नॉन इंपैक्ट प्रिंटर। तो यहाँ लेजर, इंकजेट दिया है, ये आपके कैसे हैं? नॉन इंपैक्ट हैं, बट डॉट मैट्रिक कैसा है? इंपैक्ट प्रिंटर है। इंपैक्ट प्रिंटर ये बहुत पुराने ज़माने के प्रिंटर हैं, ध्वनि बहुत करते हैं, शोर बहुत करते हैं, बट आजकल जो लेजर प्रिंटर हैं, आपके इंकजेट प्रिंटर हैं, ये सब नॉन इंपैक्ट की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, तो आज के सेशन में हमने प्रश्नों को रखा था 52। अब आप मुझे बताइए कि 52 में आपका स्कोर कितना हुआ है? क्या आपने 52 में 52 का स्कोर किया है या फिर जितना किया है उसके बारे में आपको हमें अभी कमेंट बॉक्स में लिखना है, बताना है। ठीक है, और जो हमने ई बुक की बात की थी तो आप सब के लिए हमने अपने एप्लीकेशन पर अभी इस क्लास के कुछ समय के बाद में आप चेक करेंगे तो जो फ्री पीडीएफ हैं, फ्री नोट्स का एक सेक्शन है ना, जहां पर आपको पीडीएफ मिलते हैं, उस पीडीएफ के अंदर एक सेक्शन बनेगा नया जिसका नाम होगा फ्री ई बुक। क्या नाम होगा? फ्री ई बुक नाम होगा। उस फ्री ई बुक में जाइएगा, वहां पर आपके लिए ई बुक मिल जाएगा। दो ई बुक हमने बोली हैं, एक आपका मैराथन क्लास का ई बुक महामैराथन और एक दूसरा हमारा 14 डेज एडवांस क्रैश कोर्स। ये दोनों ई बुक आपको बिल्कुल निःशुल्क मिलने वाली हैं, बिल्कुल फ्री मिलने वाली हैं। ठीक है, और ये ई बुक आपकी कब तक वैलिड रहेंगी? तो ये ई बुक आपकी वैलिड रहेंगी जब तक आपका सितंबर का एग्जाम चलेगा, यानी 27 सितंबर तक ही ये ई बुक आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगी। 27 सितंबर के बाद ई बुक आपकी वहाँ से एक्सपायर हो जाएंगी, मीन वहाँ से डिलीट हो जाएंगी। ठीक है, तो अब जो है आप सबको ई बुक लेने के लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो क्लास लाइक करना पड़ेगा, शेयर भी करना पड़ेगा अगर नहीं किया है, और चैनल पर अगर आप नए हैं तो आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा। नए का मतलब अगर आपने नहीं किया है तो आप अभी चेक कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है सभी बच्चों को, ठीक है। बाकी आप एप्लीकेशन पर जाएंगे तो एप्लीकेशन के अंदर आपको एक फ्री नोट्स का ऑप्शन मिलेगा, उस फ्री नोट्स पर क्लिक करना, वहाँ पर ई बुक का एक सेक्शन अभी नया ऐड करवा देंगे और जैसे ही वो सेक्शन नया ऐड होगा उसके अंदर आप जब देखोगे तो दो आपको ई बुक मिल जाएंगे, एक आपका 14 डेज क्रैश कोर्स और एक मैराथन, महामैराथन का। दोनों बहुत शानदार ई बुक होने वाले हैं, आराम से बैठ करके तसल्ली से पढ़ लेना, ठीक है। उससे बहुत कुछ आपको हेल्प मिलने वाला है और इसके लिए कोई भी कॉस्ट नहीं लगने वाली है। ये पेड हैं बट आज के लिए हमने इनको फ्री कर दिया है, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता है तब तक ये फ्री रहने वाली हैं। बट जैसा मैंने कहा कि लाइक शेयर सब्सक्राइब सबको करना है और ईमानदारी के साथ करना है। और एक बहुत शानदार सेशन सुबह लेकर आ रहे हैं मॉर्निंग में, जिसका समय होगा सुबह सात बजे। तो मॉर्निंग सेवन ए एम पर सभी बच्चे जुड़ेंगे, वहाँ पर हम आपके लिए एक बहुत शानदार सेशन लेकर आने वाले हैं, ठीक है। चलेगा, बहुत शानदार उनचास का स्कोर किया है, बहुत अच्छी बात है। सर प्लीज़ बता दीजिए, मैं ओ लेवल करना चाहती हूँ आपकी क्लास से, बट सर मुझे फ़ी नहीं पता, मुझे फ़ी नहीं पता, बता दीजिए और इसके फॉर्म की फ़ी कितनी होती है। देखिए ओ लेवल के लिए रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट है थर्टी सितंबर। आप तीस सितंबर तक ओ लेवल का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन फ़ीस होती है पाँच सौ रुपये, तो पाँच सौ रुपये आपको रजिस्ट्रेशन फ़ी पे करना पड़ेगा। आप nielit की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं या किसी साइबर कैफे पे जाके भी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन होने के बाद में आपको अपना प्रोफाइल सेट कर लेना है, mean user ID and password आपको मिलेगा, उससे आप लॉगिन कर जाएंगे और फिर जब आपका एग्जामिनेशन फॉर्म आएगा तो आपको अपना एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा। एग्जामिनेशन फॉर्म की जो फ़ी होती है वो वन थाउजेंड होती है, यानी एक हज़ार रुपये एक पेपर की फ़ी होती है, ठीक है। तो आप जितने पेपर के लिए अप्लाई करते हैं उतना ही फ़ी लगेगा। जैसे अगर आपने दो पेपर के लिए किया तो आपका दो हज़ार फ़ी होगा, प्लस हंड्रेड रुपीज़ और लगेंगे, यानी इक्कीस सौ रुपये आप मान लीजिएगा अगर आप एक साथ दोनों पेपर के लिए अप्लाई कर देते हैं तो। और हमारा जो बैच है ओ लेवल का वो आप सब ज्वाइन कर सकते हैं। एम वन आर फाइव का बैच हमने लॉन्च कर दिया है। क्लास नौ बजे आपकी स्टार्ट कर दी है, नौ बजे क्लास आपकी डेली होती है, तो वो क्लास आपको सभी को करना है, ठीक है। हाँ, नौ बजे क्लास आपकी ओ लेवल की होती है, वो आप सब करेंगे। और जल्द ही ओ लेवल का सेकंड जो आपका मॉड्यूल है एम टू आर फाइव, उसका भी बैच हम लोग लॉन्च करने वाले हैं, तो एम टू आर फाइव का भी बैच आ जाएगा। तो प्रॉपर आप स्टडी ओ लेवल की कर सकते हैं और जनवरी दो हज़ार चौबीस में अपना एग्जाम ओ लेवल का दे सकते हैं। बाकी कोई भी जानकारी लेनी है तो आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं नाइन फोर फाइव डबल टू, यहाँ पे मैं बता देता हूँ।
nine four five double two double nine four three six, इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है ना। फोर है यहाँ पे, तो nine four five double two double nine four three six पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, या जब आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे वहाँ पर सारा डिटेल दिया गया है, तो आप triple C wifi study mobile application Google play store से डाउनलोड कर लीजिएगा और जो चीज़ें अभी हमने बताई वो सब वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हैं। विष्णु यादव जी, सर मेरा नाम आ, बोल दीजिएगा, सर मेरा नाम बोल दो। चलो भैया आपका नाम बोल दिया है। चलिए फिर सेशन यहीं पर समाप्त करते हैं, मुलाकात करते हैं कल सुबह सात बजे एक बहुत ही शानदार सेशन के साथ। तब तक के लिए thank you, good night, bye bye, take care.